दोस्तों, किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि कितना अकेला हो गया है आज का इंसान, अपने ही घर में अपनों को ढूंढता है। मेरा नाम है संतोष यादव, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल the diamond talk पे। एक सेठ जी थे जो अपना पूरा घर परिवार, हवेली, जमीन जायदाद सब कुछ छोड़कर शहर में शिफ्ट हो जाते हैं अपने परिवार और अपने बच्चों के साथ। समय के साथ साथ बच्चे बड़े होते हैं, वो अपना खुद का एक मकान ले लेते हैं और एक मकान के अंदर शिफ्ट हो जाते हैं। बच्चों को पढ़ाते हैं, पढ़ाने के बाद वो बड़े हो जाते हैं, नौकरी करने लग जाते हैं, सर्विस करने लग जाते हैं। ठीक ठाक तरीके से पूरा परिवार चल रहा था, लेकिन अचानक प्रॉपर्टीज को लेकर जो है दोनों भाइयों के बीच में झगड़े शुरू हो जाते हैं। लगातार किसी न किसी दिन उनके परिवार में लड़ाई झगड़े चलते ही रहते थे, लेकिन एक दिन तो वो झगड़ा बहुत ही ज्यादा बढ़ गया था। उनके मकान के अंदर झगड़ा दोनों भाइयों का चल रहा था और झगड़ा इस स्तर पर पहुंच गया था कि दोनों के बीच में आपसी में मारपीट और हाथापाई पे दोनों भाई उतर आए। ये देखकर उनके जो पिताजी थे, बाबूजी थे, वो जोर जोर से पेट पकड़कर हंसने लगे और दोनों भाइयों को कुछ समझ में नहीं आया तो पूछने लगे कि पापा, हमारे आपस में इतनी लड़ाई हो रही है और आपको हंसी आ रही है। तब उनके पिताजी बोलते हैं कि आप इतनी सी छोटी सी चीज के लिए इतनी लड़ाई कर रहे हो, हमारे पास तो खजाना है। कैसा खजाना पिताजी? तो बोले गांव चलना पड़ेगा, गांव में खजाना है, उस खजाने को देखने के लिए। तो बोले ठीक है चलते हैं। तो बोले आप दोनों चलने के लिए तैयार हो? बोले हाँ पिताजी, हम दोनों चलने के लिए तैयार हैं। बोले सबसे पहले तो आप दोनों लड़ोगे नहीं, वादा करो। बोले ठीक है, हम लड़ाई नहीं करेंगे। दूसरे दिन तैयारी होती है, गांव के लिए जाते हैं। गांव काफी ज्यादा दूर था, बस से सफर करना था और दस से बारह घंटे का उनका सफर होने वाला था। जाकर बस में बैठते हैं, देखते हैं कि वहां पर सिर्फ दो सीटें हैं, वो बैठने वाले तीन थे। तो पिताजी के साथ एक भाई बैठ जाता है, थोड़ी देर के बाद फिर एक भाई बैठ जाता है, एक खड़ा हो जाता है और फाइनली जो वो दस से बारह घंटे का सफर था वो गांव में पहुंचने के बाद समाप्त होता है। जैसे ही गांव में पहुंचते हैं तो जो बाबूजी थे उनके पहचान के कुछ लोग गांव में परिचित मिल जाते हैं, राम राम श्याम श्याम करते हैं, वो लगातार आगे बढ़ते हैं और गांव के बिल्कुल कोने में जाकर वो देखते हैं दूर से एक बहुत बड़ी हवेली थी, लेकिन जब पास में जाके देखते हैं तो वो हवेली पूरी तरीके से खंडर हो चुकी थी। पिताजी देखते हैं कि वहां पर तो कबूतरों ने अपना घोंसला बना लिया है और वो अब बिल्कुल खंडर हो चुकी है, वो किसी काम की नहीं थी। ये देखने के बाद दोनों भाइयों में उत्सुकता थी, लेकिन ये देखने के बाद वो आश्चर्यचकित हो जाते कि ये क्या है। पिताजी बोलते हैं कि बेटा तुम्हें पता नहीं है, इसी जगह पर तुम बचपन में खेले कूदे, तुम्हारा बचपन बीता। हालांकि बचपन में भी हम तुम्हें लेके शहर पहुंच गए तो तुम्हें इसका ज्यादा अंदाजा नहीं है। ये हवेली, ये हमारी ही हवेली थी और इसी हवेली के लिए मैंने अपने बड़े भाई से लड़ाई कर ली थी। जैसा झगड़ा आप लोगों के बीच में हुआ, ऐसा ही झगड़ा हम दोनों भाइयों का भी एक समय हुआ था और हमारा झगड़ा भी हाथापाई पर आ गया था। और मेरे जो बड़े भाई थे उन्होंने बड़ा दिल दिखाया और ये हवेली मुझे देकर विदेश चले गए।
लेकिन उस लड़ाई का परिणाम यह है कि जो मेरे बड़े भाई थे उन्होंने आज तक मेरे से बात नहीं की, ना मेरे हालचाल पूछे, ना मेरे तक आया। इसी हवेली की वजह से, जिस हवेली को छोड़कर मैं शहर चला गया और आज ये हवेली खंडर हो गई है। जब आप दोनों की मैंने लड़ाई देखी तो ये लड़ाई देखने के बाद मुझे वो लड़ाई याद आ गई जो मेरे भाई के साथ मेरी लड़ाई हुई थी। इसी लड़ाई की वजह से आज हम दोनों भाई अलग हो गए हैं और इसी छोटी सी लड़ाई की वजह से आज तुम दोनों अलग होने वाले हो। वो कहते हैं कि बस में हम आए थे। बोले हाँ पिताजी बस में हम आए थे। तो बोले जो वो बस की सीट है वो क्या परमानेंट हमारी हो सकती है? दोनों भाई हंसने लगते हैं, बोले कैसी बात कर रहे हो पापा, बस की सीट क्या कभी हमारी हो सकती है क्या? बस में तो लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, सीट बदलती रहेगी। पिताजी कहते हैं कि ठीक ऐसा ही है हमारा भी, जिस प्रॉपर्टी के लिए, जिस जमीन के लिए, जिस हवेली के लिए हम लड़ाई कर रहे हैं ये तो हमारी है ही नहीं, आते रहेंगे जाते रहेंगे, ये बदलती रहेगी। बस एडजस्टमेंट करना सीख जाओ। जैसे बस में हम एडजस्टमेंट करना सीख जाते हैं, है ना, आपस में बैठते हैं, उस एडजस्टमेंट को यदि हम लाइफ में उतार लेंगे तो ये सारे झगड़ों से, सारे द्वेष से हम दूर हो जाएंगे। कहानी बहुत छोटी है लेकिन मैसेज बहुत बड़ा है दोस्तों, कि आज की आर्टिफिशियल दुनिया के अंदर हम इमोशनल दुनिया को बहुत पीछे छोड़ चुके हैं, है ना, जिसमें सब कुछ है। इस भागदौड़ भरी जिंदगी में हम भागते रहेंगे, दौड़ते रहेंगे, लेकिन हमें लास्ट में मिलेगा क्या? अंधकार। अंधकार के अलावा इस जीवन में हमें कुछ भी मिलने वाला नहीं है। जो आज है वो हमारा नहीं है, कल किसी और का होगा, और जो आज है वो पहले किसी और का था। दुनिया इसी तरीके से चलती है। बस परिवार में इसी तरीके की भावना यदि हम सभी रखें तो परिवार में कभी विवाद नहीं हो सकता, कभी लड़ाई नहीं हो सकती। हमें बस उसी बस की तरह एडजस्टमेंट करके हमारे जीवन को जीना है कि ये जो सीट है ये कभी परमानेंट हमारी नहीं हो सकती, इसमें सवारी आती रहेगी जाती रहेगी। ठीक परिवार में भी इसी तरीके से। कहानी बहुत छोटी लेकिन मैसेज बहुत बड़ा है। आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल the diamond talk को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर से किसी खास वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।